हेलो दोस्तों, देखिए आज एक न्यूज़ ने, एक STATEMENT ने, ठीक है, MOTA BHAI की एक STATEMENT ने मार्केट को चार चाँद लगा दिए, जहाँ पर सब लोग पैनिक थे, जहाँ पर देख रहे थे कि दोपहर में किस, दोपहर तक और मॉर्निंग में किस तरीके से तबाही मची हुई थी STOCK MARKET में, वो तबाही एकदम खत्म होती हुई नजर आई। उसके पीछे का रीजन क्या है, क्या पूरे का पूरा वाक्य है, एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, किस तरीके की न्यूज फैलाई जा रही है और क्या हो रहा है, वो सब चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा कि I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करिए। मैं हमेशा कहता हूँ अगर आप चीज़ों को सीखेंगे तो याद रखिए पैसा डेफिनेटली बनेगा। सीखने का तरीका सबसे पहले वीडियोज, जाके वीडियोज को देखिए, आपको चीज़ें समझ में आएगी। दूसरा क्या है, दूसरा आप हमारा जो ये COURSE है वो यहाँ पर बाई कर सकते हैं, क्योंकि आठ मिनट के वीडियो में वो बारीकियां नहीं बताई जा सकती जो बारीकियां आपको बीस दिन के अंदर अंदर इस COURSE में यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी कि क्यों, क्या, कैसे के जवाब मिलते हुए नजर आएंगे। तो basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये क्यों, क्या, कैसे के जवाब आपको मिलते हुए नजर आएंगे। पच्चीस हजार रुपए का COURSE है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा, ठीक है। और एक बार COURSE कंप्लीट हुआ तो छह महीने से एक साल प्रैक्टिस कर लीजिएगा, उस पर डेफिनेटली बहुत कुछ यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर को सेव कर लीजिए और हमारे COURSE को एनरोल कर लीजिए। और साथ में अगर काम करना है तो भी इन्हीं नंबरों को नोट करके कॉल, मैसेज, व्हाट्सअप कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। बात करने का कोई पैसा नहीं है, जाके एक बार कॉल करिए, मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो क्या यहाँ पर देखिए, अभी, अभी मार्केट आप देख, देख रहे हो तो आपको समझ में आएगा कि मार्केट में लगातार गिरावट थी, है ना। और ये जो गिरावट थी ये नॉर्मल गिरावट नहीं थी, ठीक है। इस गिरावट में लोगों के पोर्टफोलियो दस दस परसेंट तक नीचे आ गए थे, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे स्मॉल कैप में और भी जबरदस्त यहाँ पर गिरावट थी, मिड कैप में वो भी गिरावट थी। बट आपको दिख रहा होगा यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर आज के दिन में एकदम लो बनाने के बाद पंद्रह हजार सात सौ सत्रह का, है ना, ये मार्केट एकदम रिकवर करती हुई नजर आई। केवल और केवल अड़सठ पॉइंट ही यहाँ पर नेगेटिव में है, सेम एज इट इज। यहाँ पर हम बात करें मिड कैप जो बिल्कुल ही गिर गया था, जिसने अड़तालीस हजार पाँच सौ अड़सठ का लो बना लिया था, वो यहाँ पर उनचास हजार सात सौ पैंतीस यहाँ पर पॉजिटिव के साथ क्लोज होता हुआ नजर आया। सेम यहाँ पर निफ्टी में पॉजिटिव क्लोजिंग हुई, बैंक निफ्टी में यहाँ पर देखेंगे तो रैली होती हुई नजर आई। तो क्या रीजन है और एग्जैक्टली अब क्या करना चाहिए, तो क्या STATEMENT, देखिए मार्केट में गिरावट चल रही थी और गिरावट के पीछे का वजह क्या थी, गिरावट के पीछे की वजह थी कि मार्केट में इस तरीके का रूमर फैलाया जा रहा था कि बीजेपी नहीं आ रही है, बीजेपी नहीं जीतेगी, ओके, इस तरीके की रूमर और ये बातें यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही थी। और मैं यहाँ पर देख भी रहा हूँ कि काफी बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी है जो यूट्यूब पे भी है, ओके, वो भी इस तरीके से यहाँ पर बातचीत करने में लग रहे हैं, जो कि लोगों को बहकाने में लग रहे हैं, आप कह सकते हो, आप जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है, जो कि अप्रोप्रिएट बिल्कुल नहीं है। बट हमारी वीडियोस देखोगे तो आपको मैं वही कह रहा हूँ, देखिए मार्केट में छोटी मोटी गिरावट हो सकती है, ठीक है, करेक्शन आ सकता है, बट आप थोड़ा सा अच्छे शेयरों के साथ लॉन्ग टर्म तक बने रहोगे, थोड़ा सा टाइम दोगे तो पैसा डेफिनेटली बनेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर इस वीडियो में जब गिरावट हुई थी तो भी मैंने आपको बताया था कि टाइम देना पड़ेगा, टाइम दोगे तो पैसा आपका डेफिनेटली बन जाएगा, ठीक है, और वो ही आज होता हुआ भी नजर आया। तो क्या है, ये गिरावट हमेशा आपको सिखाएगी, ये जो गिरावट है ना, हमेशा पैसा आप मत सोचिएगा कि ए पे खरीदूंगा तो बी पे बेचूंगा, है ना, ना तो बी पे बेच पाते हैं ना ही ए पे खरीद पाते हैं, बीच में ही कहीं ना कहीं खरीदना पड़ता है, बट टाइम देना पड़ता है। But over a period of time जब आप किसी भी चीज को दोगे तो याद रखिए आपके कैसे पैसे बनते हुए नजर आएंगे, आपके इस तरीके से पैसे बनते हुए नजर आएंगे कि यहाँ पर आप करोड़पति, अरबपति, मिलेनियर, बिलेनियर जो आप यहाँ पर सोच रहे हो ना, आपका वो पूरा का पूरे सपने पूरे होते हुए नजर आएंगे। क्योंकि ये क्या है, ये STOCK MARKET है, आप देख सकते हो इसकी जो गति है वो हमेशा ऊपर जाने वाली है। बट ऊपर के साथ में आप बीच में भी देखोगे कि यहाँ पर भी गिरावट हुई है, यहाँ पर भी हुई है, यहाँ पर भी हुई है, कभी छोटी गिरावट हुई है, कभी बड़ी गिरावट हुई है, ठीक है ना, बट गिरावट के साथ में हमेशा ऊपर ही जाती हुई नजर आई है। तो हमेशा अच्छे स्टॉक्स में आप इन्वेस्टेड रहोगे, ठीक है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। You should have to be some patience, है ना, आपको वो पेशेंस रखना है और फ्रूटफुल डेज आपके रहेंगे ही, है ना। और किसी के बहकावे में नहीं आना, चाहे वो कितना ही बड़ा, अ, तुर्रम खान क्यों ना हो, है ना, STOCK MARKET का किसी ने कितने रुपए भी कमाए हो या किसने भी कितने रुपए भी गवाए हो, फर्क नहीं पड़ता। सिंपली यहाँ पर एक्सपीरियंस लेना है, ये गिरावट भी आती रहेगी और पॉजिटिविटी भी आती रहेगी। तो एक STATEMENT आया ड्यूरिंग द मार्केट, यहाँ पर इंटरव्यू चल रहा था AMIT SHAH का, और आपको यहाँ पर पता चलेगा कि इस STATEMENT ने, है ना, इस STATEMENT ने STOCK MARKET में चार चांद लगा दिए। यहाँ पर देखिए, इंटरव्यू आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा, इन्होंने, इनसे पूछा गया था कि STOCK MARKET भी गिर रहा है कि बीजेपी नहीं आ रही, तो उन्होंने कहा कि जाके अभी खरीद लो, ठीक है, और 4 तारीख को जब यहाँ पर काउंटिंग होगी, ठीक है ना, आप स्टॉक मार्केट रैली करता हुआ नजर आएगा। ये देखिए खबरें बनी पड़ी है, ये buy before June 4, Amit Shah says buy, buy stock what share market analysis से, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए यही, यही कहते हैं बाय बिफोर जून 4, है ना, 4 जनवरी से पहले यहाँ पर खरीद लीजिएगा, है ना। ये यहाँ पर AMIT SHAH कहते हुए नजर आए। और ये जैसे ही बात हुई, मार्केट ने जो यहाँ पर लगा था गिर रही थी, और मुझे भी लग रहा था ये गिर गिर के स्मॉल कैप यहाँ पर आएगा, ठीक है, स्मॉल कैप लगभग चौदह, चौदह यहाँ पर 15,000 को यहाँ पर टच कर जाएगा। मिड कैप की बात करूँ तो मिड कैप या तो यहाँ पर रुक जाए तो ठीक है, अदरवाइज मिड कैप भी लगभग 47 और 48,000 और 45,000 तक आ सकता है। सेम एज इट इज यहाँ पर बात करें निफ्टी की, निफ्टी ने भी, अ, यहाँ पर लेवल ब्रेक कर दिए थे, मुझे लग रहा था लगभग 21,000 का लेवल भी हम यहाँ पर 21,100 और 21,200 का लेवल यहाँ पर हम टच करते हुए नजर आएंगे। बट एक साथ ही जो यहाँ पर न्यूज़ थी उस न्यूज़ ने पॉजिटिविटी दिखाई और सारे के सारे इंडेक्सेस पॉजिटिव क्लोज होते हुए नजर आए। ठीक है, अभी एफ I D I का डेटा आया नहीं है, but I am, I am pretty sure कि यहाँ पर अच्छी खासी डी I S की तरफ से बाइंग हुई, बाइंग हुई होगी। एफ I S का मैं कह नहीं सकता। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं डी I S, तो डी I S ने तीन हजार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए का यहाँ पर खरीदा है और ये एफ I S थे, ठीक है, जिन्होंने यहाँ पर लगभग, अ, साढ़े चार, अ, पैंतालीस सौ करोड़ के आसपास की यहाँ पर माल बेचते हुए नजर आए। ठीक है ना, बट ये गिरावट यहाँ से भी हो रही थी, बट जैसे ही STETMENT आई तो यहाँ पर डी I S ने यहाँ पर बाइंग करना शुरू कर दिया, क्योंकि समझ में आ गया था यहाँ पर क्या होने वाला है। अब क्या हो सकता है उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। ठीक है, देखिए अभी भी बेशक से एक न्यूज, एक STETMENT आया है, ठीक है, और उसकी वजह से मार्केट में एक तेजी आती हुई नजर आई है। मुझे लगता है कि कंटिन्यूटी अब यहाँ पर तेजी का हो जाना चाहिए, बट स्टिल नहीं भी होती है और मार्केट में गिरावट होती है तो याद रखिएगा वो अपॉर्चुनिटी रहेगी, जैसा कि AMIT SHAH ने कहा है। ठीक है, और AMIT SHAH ने कहा हो या ना भी कहा हो, ठीक है, मार्केट किसी के कहने और रुक उस पे नहीं ना तो चलती है ना गिरती है, बट स्टिल अगर गिरावट होती है वो हमेशा ही अपॉर्चुनिटी रहेगी। अच्छे स्टॉक्स को आप बाय करके रखोगे ना, आए, यहाँ पर अगर ये गिरावट होती भी है, ठीक है, ये पॉजिटिव होगी और मार्केट में आपको पता ही कौन जीतने वाला है। ठीक है, चाहे सीटें कम आए ज्यादा आए, जो उन्होंने जो उन्होंने को बोला है चार सौ वो चार सौ ना आए बट कम आए, उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, भारत कहाँ पर लीड करता हुआ नजर आएगा उससे फर्क पड़ता है, है ना। अब भारत दस से पंद्रह साल में कहाँ पर जाएगा उससे फर्क पड़ता है। ठीक है, और हमारा विजन भी वही होना चाहिए। आपको ए, आप एक साल में करोड़पति शायद ना बने, बट हाँ पंद्रह बीस साल लगाओगे तो करोड़पति की जगह यहाँ पर अरबपति भी बन सकते हो। तो उस चीज के विजन से यहाँ पर आपको पैसा लगाना है और उस तरीके से अच्छे स्टॉक्स में पैसा लगाओगे तो आगे बढ़ते हुए नजर आओगे। ठीक है, स्मॉल कैप मुझे क्या लग रहा है यहाँ से रिकवरी दिखाई दे रही है। अगर आज का जो हाई है सोलह हजार एक सौ अड़तालीस उसे क्रॉस कर देता है, ठीक है ना, तो धीरे धीरे यहाँ पर तेजी आ सकती है और हम यहाँ पर दोबारा सत्रह हजार एक सौ सत्तावन तक जा सकते हैं। ठीक है, अभी मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कंसोलिडेशन होगा और जैसे इलेक्शन आएगा, इलेक्शन के रिजल्ट सामने आ जाएंगे, मार्केट में तेजी आएगी और ये जिस तरीके से गिरा है ना उसी तरीके बाउंस बैक होगा, हो, बाउंस बैक होगा और वो बाउंस बैक याद रखिएगा डेड कैट बाउंस बैक नहीं होगा, वो एक अच्छा खासा बाउंस बैक होगा। क्या चलता हुआ नजर आ सकता है, तो चलता हुआ नजर फिर वही आएगा जैसे कि पीएसयू बैंक्स, पीएसयूज के जितने भी शेयर है, ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें रेलवे, इसके अलावा हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है ना, क्योंकि इधर ही पैसे खर्च होने हैं। ओके, तो आ, उनमें बेस्ट क्या है, ठीक है, कौन सी कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर अपने आप को प्रेजेंट कर रही है, उनकी तरफ अगर यहाँ पर नजरें बनाओगे तो याद रखिएगा हर एक जगह पैसा बनेगा और किसी भी ए बी सी डी, चाहे कितना ही बड़ा इन्वेस्टर हो या कोई भी हो, यहाँ पर टीवी पे आ आके कि ये ये होगा तो ये हो जाएगा, वो होगा तो वो हो जाएगा, अगर उनकी बातें सुनोगे तो definitely you will not make money, है ना। हाँ, आप उनके कहने से, आप डर के उनके उनके जो पीएमएस है या जो भी है उनको यहाँ पर सब्सक्राइब करके उन्हें जरूर आप पैसे बन, पैसे करोड़पति बना दोगे, बट स्टिल आप कहीं ना कहीं लैक करते हुए नजर आओगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर चीजों को अलग तरीके से सोचना सीखो, अलग तरीके से काम करना सीखो। जब आप अलग तरीके से सोचोगे, अलग तरीके से आउट ऑफ द बॉक्स काम करोगे, ठीक है ना। कोई अगर आपको चुपड़ी बातें बताता हुआ नजर आ रहा है ना, ठीक है ना, कहता है कि सच बोल रहा हूँ, सच के सिवा कुछ नहीं बोल रहा हूँ, तो याद रखिए कहीं ना कहीं सच में भी झूठ नजर आ सकता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को ध्यान से फोकस करना है, ठीक है ना। अभी भी यहाँ पर जैसे कि मुझे यहाँ नजर आता है कि बाउंस बैक हो सकता है, बट स्टिल इस, इस तरीके का बाउंस बैक अभी फिलहाल में ना हो, बट इलेक्शन के बाद डेफिनेटली वो बाउंस बैक देखा जा सकता है। तो ध्यान से समझ के साथ रखिएगा, आराम से सही से जगह पर पैसा इन्वेस्ट करिएगा, पैसा डेफिनेटली बन जाएगा। So thank you so much, God bless.